ब्रेक के बाद आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है खबरों में आगे बनने स्पहले फिर से नज़र डाल लेते हैं आज की हेलाइन्स पर हेडलाइन्स पावर्ड बाई के द्यूज सब्दाहिक समचार पत्र जो रखे आपको अगी को स्पॉंसर्ट बाई स्वन आभार ज्वेलर्स जोदे शत प्रतिशत शुदिता की गारंटी और ब्लूमिंग वैली जो आपके अपनों तक पहुंचाए आपका प्यार सत्तर फिस सदी अनुदान पर मिले की सौर फोटोगॉलेटिक लाइटें कहा वीर वदर सिंग ने चाय क्योद्य अंधिरे धीरे कम होने पर भी जताई किन्ता वीर भदर संपत्ती मामले की कारवाई से नहीं है कोई सबंद कहा पूरों मुख्यमंत्री प्रेम कमार भूमल ने मंडी में आम आदनी पार्टी योवा मुच्टा की बैठक हुई आयोजित जन चतना अभियान को लेकर बनाई दस्टने रण निती और आईटाई मंडी में महिला खिलारियों को दिया जाहा प्रशिक्षन 26 में आईटाई स्पोर्ट मीड में करेंगी बहतर पदर्शन मंडी में आंगनबाडी वोर्कर्स एंड हेलपर्स यूनियन का ग्यार्वा राजय समेलन आयोजित किया गया दो दिन तक चलने वाले इस राजय समेलन में आल इंडिया फेडरेशन ओफ आंगनबाडी एंड हेलपर्स यूनियन की राष्ट्रे महा सचिव एयार संदुन शिर्कत की वही यूनियन ने आंगनबाडी वोर्कर्स एंड हेलपर्स के मांदे में विद्धी करने के लिए भी मांग उठाई मंदी में आयोजित आंगनबाडी वर्कर्स एंड हेलपर्स यूनियन का ग्यार्वा राजय समेलन का शुबारम यूनियन की राष्टी महा सचिव एयार संदु ने किया और उन्होंने कहा कि केंदर सरकार द्वारा पिछले दो वर्षों से बाल विकास पर्योजना के बजट में 50 प्रतिशत कटोती कर दी है जिसकान आंगनबाडी कार्यकरताओं के मान दे में भड़ोतरी नहीं हो रही है उन्होंने कहा कि केंदर सरकार 45-वे श्रम समेलन की सिफारशों के आधार पर इन्हें अभी भी मजदूर घोशित नहीं कर रही है जिसकान उन्हें 3,000 रुपए मान दे दिया जा रहा है को बंद करने का जो केंदर का बीजेपी सरकार का जो एक साधिश है और बजट का कटोती है उसको लेके और अंगनवाडी वरकर और हेलपर को जो वरकिंग कर्डिशन है इनको कर्मचारी माने जा रहे है और यह जो नियूंतम वेतन तक नहीं दिया जा रहा है इसके बारे में भी और हिमाचल सरकार जो पूरा फ्रश्टाचार से आज कल डूब रहे है उसका भी रवईया अंगनवाडी वरकर हेलपर के बारे में जो है बहुत नेगिटीव है उसके बारे में आगे की रणनीती कैसा तयार करेंगे उसके बारे में चर्चा होगा। इस समेलन में संगरश की रूप रेखा तयार करेगी। वो बद से बत्तर होई जा रही है। क्योंकि साथ लगदे राजे जो सटे सीमा है, हरियाना की सीमा इसके साथ लगी है। पंजाब की सीमा इनके साथ लगी है। वहां की आंगनवाडी वर्कर हेलपर की कंडिसन है। हिमाचल की आंगनवाडी वर्कर हेलपर से ज्यादा भेतर है। यहां जहां मानदे बहुत कम मिलता है, इसके साथ साथ काम का बोज लगातार इनके उपर बढ़ रहा है। और रजेश्टर का वर्क भी जो है कि पूरे तेरा चोदा रजेश्टर हैं जो इनको काम के लिए दिये गए हैं। और लगातार अधिकारियों का दबाब बढ़ रहा है। और संगर्ष करने के बाद भी हिमाचल राजिय की सरकार इनकी मांगों की और ध्यान नहीं दे रही है। तो इस समेलन के अंदर हम जहां पर अपनी मांगों के साथ बात करेंगे। तो अगले संगर्ष का भी ऐलान करेंगे कि यहां की जो ब्रेष्टाचार में लिप्टी हुई सरकार है और किंदर की सरकार का जो इसके उपर एक दबदबासा बनके अपना नया रोल किंदर की सरकार आदा करने की कोशिश कर रही है। उसको भी नंगा करेंगे और अपनी अधिकारों के लिए भी लड़ाई लड़ते हुए एक संगर्ष का एलान भी यहां के किया जाए। चोटी काशी मंडी में माता के जयकारों की गूल सुनाई पड़ रही है। मसंत नवरात्रों के चलते देव भूमी भक्ती मई हुई पड़ी है। और मंदिरों मेश्रधालों का तांता लगा हुआ है। मंदिरों को भी भव्य रूप से सजाया गया है जिनका नजारा देखते ही बन रहा है। चोटी काशि के मंदिर इन दिनों माता के जयकारों से गूझ रही है। बसंत नवरात्रों के चलते मा के दरबार में हाजरी भरने वालों का तांता लगा हुआ है। और लोग अपनी मुरादों के साथ मंदिर में पहुँचकर शीश नवा रही है। इस उपलक्ष में हम सभी श्रधालू यहां पे आते हैं भजन कितन करते हैं और मा की आरती मा का गुंगान बड़े प्यार से करते हैं। अपनी साथ मनोकामन है घृण supplier ऩृण पोल सत्य करते हैं और माता से मुरादें मुरादें पूरी करके आशिर्वाद लेके चाते हैं' हास लेके ही जाते हैं और माता जो है तो सबकी मनोकामना पूरी करती है। यह माता जोए तो बहुत प्रसिद्ध है, इसका मोल्थाम जो आटो कांगड़ा में है, बरजी शुरी माताond adjustable, बहुत सरदाल दूर-दूर से आते हैं, जैसे कि हमिरपूर कांगड़ा, बाकी तो रहने तो दर्मशाला की लोगी यहां आते हैं मनोकाम ना लेने के लिए, और नवरात्रों को लेकर मंदिरों में विशेश आयजन किये जा रहे हैं मंदिरों में शत्चंडी पाठ और भागवत कथा का आयजन किया जा रहा है जिसका सुमापन नवमी वाले दिन किया जाएगा और उस दिन शद्धालों के लिए भंडारी का आयजन भी किया जाएगा अपरेल का महीना इसमें कोई भी राज किया कार्या जैसे की बजट सेशन है या कोई भी बच्चो का स्कूल में नया आगमन होना तो यह जो कार्य है यह कार्य सारे मतलब इसी सित्र में और इसी ज्यान को ध्यान में रखकर आज तक किये जाते हैं यह नवरात्रे माता के नौ दिन तक सभी भगजनों द्वारा बड़ी धुमधाम से बनाए जाते हैं नौ दिन तक इसमें मुख्यता जो अकशन रहता है वो भगजनों का माई के प्रति गुनगान होना और नौ दिन तक जो माता के चर्णों में कलस थापना की जाती है और इसमें मुख्यता जो दुर्गा सबसती के पाठ की भुमकार हती है जिसमें की माता के दोरा चंडमुंड का वद होना महिसासुर का वद होना जो एक नारी शक्ती ने पुरे समाज में एकता बनाई थी जो एक नारी शक्ती ने दुष्टों देंतियों का संघार करके धरम की जीत कराई थी, आज भी वह नारी शक्ती औरतों को प्रुट सहित कर रही है और अरतों के लिए वो नारी शक्ती आज भी उसमें एक उमंग भर रही है एक्ता कि और पूरे राश्ते और पूरे समाज को एक जुड़ने कि और इसी तरह नवरात्रे के पर्व अंत में दुरुगाश्टमी के दिन कन्याओं का पुजिन किया जाता है और नारी का विशेश्टह जो नवरात्रे होते हैं वो नारी के सम्मान में ही किये जाते हैं नवरात्रों के चलते मंदिरों को भाव्या और आकर्शक रूप में सजाया गया है जिनका नजारा देखते ही बन रहा है रात को जग मगाती रोशनी के बीच मंदिरों का सौंदर्या और निखर रहा है पीरोई पोर्ट के चनल नेंगी अहां एक और छोटा सा ब्रेक लेकिन ब्रेक के बाद भी खबरे लगता जारी रहेंगी जैमा महिसासूर मर्दिनी चैत्रमास के नवरात्रों के शुभवशर पर दिनांग 10 अप्रेल से 15 अप्रेल 2016 तक सारवजिनिक सहयोक से श्री महिसासूर मर्दिनी माता के ढंग सिधार मंदीर में दुर्गा सब्तशी का पाट किया जा रहा है जिसमें कलश थापना 10 अप्रेल प्राता 9 बजे दुर्गा सब्तशी पाट 10 अप्रेल से 14 अप्रेल तक देवश्री महरीगन ब्रह्मा जी का शुबागमन 14 अप्रेल दुपाहर 2 बजे पुर्णा हुती 15 अप्रेल दुपाहर 1 बजे भंडारे का आयोजन 15 अप्रेल दुपाहर 2 बजे से साए 6 बजे तक होगा देवश्री महरीगन जी प्रस्थान 16 अप्रेल को करेंगे आप सभी सादर अमंत्री थें। स्थान रहेगा भगवती महिशाशूर मर्दिनी मंदिर धांसिदार मंडी। कृप्या चंदा मंदिर के पुजारी या प्रधान के पास देकर ही चणाए। जैमा कोईला देवी नवरात्रों के शुब अपसर पर स्वधालूओं के सहयोग से विश्व कल्यान भगतों के सुख एवं शान्ती हेतू सत्चंडी महायक्य का आयोजन किया जा रहा है जिसमें जल यात्रा प्रता पांच बजे आठ अप्रेट कलश थापना दोपहर बारा ब चार बजे तक तथा बंधारा प्रती दिन प्रता 10 बजे से तो पहर 20 बजे टक दिनांक 8 अप्रेल छौदा आप्रेल तक नवरे के दिन पूर्णा होती प्रता 11 बजे दी जायेगी तथा बंधारा 12 बच कर 15 मिनट पर शुरू होगा स्थान रहेगा श्री कोईला देवी मूल स्थान राचवर्ट जिला मंडिय। श्थान राचवर्ट जिला मंडिय। digital bathroom and kitchen tiles, glass, matching grouts and mall sets, range of centenary wares, one piece toilet seats, washbasin of different size, well houses toilet, so do visit here and also take a look on one piece toilet centenary wares, like toilet seats and washbasin and many more, so make your bathroom really one piece, with stuff from top 6 brands at very affordable price, visit MS Lader, Luna Pani, opposite Anand Toyota Showroom, Mandi see, income tax के हिसाब से ग्रहा को यदी मुसीबत के समय पुराना सोना बेचना है तथा उसकी रसीद न होने पर, income tax के हिसाब से डिक्लेयर न करवाने पर 45% तक आयकर दंड का प्रापधान है, जिससे हम पुराना सोना नहीं खरीच सकते, Central Excise को एक प्रतिसत बताया जा रहा है, लेकिन अंततर 8% तक ग्रहा को देना पड़ेगा, रिबेर करवाने पर ग्रहा केंप स्वारमितार को पुरा हिसाब किताब रखना होगा, ना रखा तो सामान सरकारी करमचारी चप्त कर सकते हैं, दो लाग के गहने खरीदने पर ग्रहा को पैनकार दर्ज करवाना पड़ेगा, एव ग्रहा को एक प्रतिसत अधिरिक टेक्स भी विना पड़ेगा, धार्मिक संस्थानों को सोना चांदीत खरीदने के लिए उस संस् पता है आप सभी ग्रहाकों से निवेदन है कि इस लड़ाई को ज्वैलर्स की लड़ाई न समझे हैं पिल्टु आप सभी की लड़ाई सनातन धर्मसबा मंडी द्वारा राम नमी महोट्सव बनाया जा रहा है जिसकान आठ अप्रेल से पंद्रा अप्रेल तक भगवान राम की कथा कश्रवन किया जा रहा है वह इस नातन धर्मसबा मंडी कमेटी के असदस्य क्रिशन कुमार मंड होत्रा ने सभी लोगों से निवेदन किया है कि राम कथा का श्रवन कर अक्षे पुन्य की प्राप्ति करें हमारे यहां राम नमी का फंक्शन जो है वड़ी दोंगाम से मनाया जाता है यह फंक्शन सुक्रवार आठ अपरेल से सुक्रवार पंदर अपरेल तक आयोग जित किया जा रहा है इसके कथा शाम को जो है चार बज़े से छे बज़े तक कथा का समय है शिरी पंदर राजेंदर शर्मा जी कथा को समय दित करते हैं और यह कारकरम बड़ी दूमदावं से हर साल मनाया जाता है इस पुरी आईजिन का उदिश्य क्या रहता है सर्था इस सारे कारकम का उदिश्य ऐसा है ताकि जा से जाल लोग राम कथा को सबन करें और राम के जनम दीन के उपलक्स में यह फंचन बनाया जाता है आईटी आई मंडी में खेल परिसर में 5 अप्रेल से 13 अप्रेल तक चल रहे प्रशिक्शन शीवर में महिला खिलाडी जम कर तयारी करने में जुटी हुई है आपको प्तादे के महिला खिलाडियों को कबडी, बैडमिंटन, बॉलिबॉल और वूसु जैसे खेल परतियों कितां का प्रशिक्शन दिया जा रहा है 26-वी HP IT Sports मीट 2016 में बहतर प्रदर्शन करने के लिए ITI मंडी के खेल परिसर में महिला खिलाडियों को तयारियां करवाई जा रही है वहीं पुरुश्वर की 27-वी HP IT Sports मीट 2016 का आयोजन आईटी आई कैंपस शाहपूर में किया जाएगा यह जानकारी IKI Sports Council जीला मंडी के जनरल सैक्रेटरी पिएन आजार ने दी 26 था जो लड़कियों की स्टेट लेवन का टूर्नामेंट में मंडी में होने जा रहा है ठारा से पाही तक जिसमें की पूरे हिमानचल परदेश की निकलूडिंग की नौर और लॉक्स पिती की टीमें आ रही है हमें पूरा विस्वास है कि इसमें नियर अबाउट कोई 500 खिलाडी आएंगे जो की वाली बोल, कवटी, कोको, भूसू और बैडमिंटर, प्रतियोगिता के साथ साथ सोलो सॉंग, मोनो एक्टिंग, सकीट, ग्रूप सॉंग और फोक डांस का यहाँ पर प्रदर्सित करेंगे उसके साथ साथ लड़कों का हमने कैंप जो है वो कोको और कवटी का सुंदनगर में, बसकेट बॉल का आईटेप फ्लोग में और वाली बॉल का जुगेंदनगर में लड़कियों के साथ साथ जो अब लगा दिया है लड़कों के टूर्नामेंट हमारे आईटेई साथ पूर में 25-29 तक होने जा रहे हो हमारी 27 एच्पी स्टेट आईटेई स्कोर्स मीट है जहां हम आईटेई में प्रसिक्षन वभीन विवसाय में देते हैं वहाँ जो हमारे उतकरिष्ट खिलाडी है उनको यहां पर भरपूर जो है वो खेलने का मौका दिया जाता है ताकि वो अपनी प्रतिवा को यहां दिखा सके और यह जो हमारी खेले सिक्षा में वहाँ की तरिक पर हिमांचे प्रदेश से रिपोगनाइजड है इनको खेलों के साथ साथ जो आगे भरती के लिए इसका परपूरी ने फाइदा मिलता है वहीं प्रशिक्षन में भाग ले रही महिला खिलाडी भी काफी उत्साहित है और 26 में HP ITI स्पोर्ट मीट 2016 में बहतर प्रदर्शन करने के लिए कड़ा अभियास कर रही है यहां पर राजस्तरी टूर्णमेंट की त्यारियां चल रही है जिस्टिक लिए जितनी वीबार से ITI से लड़की आई हुए यहां पर जो आप दस दिन का कैम्प लगा हुए हमारा अब बालीबॉल, कबड़ी, खोखो और बैडमिंटन और एक लास अज़न के लिए हम सब यहां से कर रहे हैं दस दिन के लिए अभी राजस्तरी की टूर्णमेंट हमारे यही पड़ल गराउंड में होगे जो जितने भी गेम्स के प्रैक्टिस हो रही है सुबचे से शाम चे बज़े तक और दिन में ब्रेट भी होता है और यहां पर जितने भी हमारे कोचिस हैं वो अच्छे सी प्रैक्टिस करवा रहे हैं हमारे स्केट लेबल टूर्नमेंट के लिए आपको पताने की आई टी आई मंडी में चल रहे प्रशिक्ष्ण शीवीर में महिला खिलाडी जम कर तैयारी करने में जूटी हुई हैं जिसके चलते मंडी जिला के विविन आईटी आई संस्थानों से 37 महिला खिलाडियों ने प्रशिक्ष्ण शीविर में भाग लिया है कैमरा परसन योगल के साथ ब्यूरर रिपोर्ट हिमाचल की ताज तरीन खबर जानने के लिए देखते रहे के चैनल फिलाल मुझे दीजी इजाज़त नमस्कार मुझे टीजी आई संस्या प्रश ब्यूरर जानने के साथ ब्यूरर जाई से 37 में ब्यूरर जाए नमस्कार